नमस्कार व्यूअर्स, पलकों की छांव सीजन टू में देखने को मिले काफ़ी ट्विस्ट एंड टर्न्स, जहां पर देखने को मिला कि अब सुमन के साथ बहुत ही अत्याचार किए जा रहे होते हैं, लेकिन सुमन चुपचाप सब कुछ सहन करती जा रही होती है क्योंकि वो इस घर को छोड़कर नहीं जाना चाहती है। फिर वहां पर बड़ी माँ को मौका मिल चुका होता है सुमन से बदला लेने का, जहां पर उसका मुंडन करवाया जा रहा होता है, उसे मुंडन के लिए बैठा दिया जाता है, उसके ऊपर पानी डाल दिया जाता है। फिर जैसे ही उसके ऊपर वो चाकू चलाया जाता है, मतलब जो उस तरह चलाया जाता है जिसकी वजह से उसका मुंडन किया जाने वाला होता है, तभी वहां पर पहुंच जाती है सुरभि और बड़ी माँ को बोल देती है कि दीदी आप सुमन के साथ ऐसा नहीं करेंगे, क्योंकि अब सुमन का हमारे घर से कोई रिश्ता नहीं है, न तो इस घर की बहू है और न ही वो हमारी बेटी है, तो उसे बाहर निकाल देती है सुरभि। लेकिन ये सब अपने दिल पर पत्थर रख कर कर रही होती है क्योंकि वो सुमन की ज़िंदगी को बर्बाद होते हुए नहीं देखना चाहती, क्योंकि वो जानती है अगर सुमन इस घर में रही तो अपनी ज़िंदगी में कभी भी आगे नहीं बढ़ पाएगी और आगे नहीं बढ़ पाई तो उसकी ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी। तो वहाँ पर इस दर्द से निकालना चाहती है सुरभि सुमन को, जहाँ पर सुमन चली जाती है अपने मायके। लेकिन अब सबसे बड़ा ट्विस्ट देखने को मिलेगा, जहाँ पर सुमन ढूंढ रही होती है अपने नंदन को, उसे एहसास हो जाता है कि नंदन जिंदा है। तो देखना काफ़ी दिलचस्प होने वाला है कि क्या सुमन नंदन को जिंदा वापस अपने घर लेकर आ पाएगी, क्या नंदन को ढूंढ पाएगी सुमन, क्या जा चुकी होगी नंदन की यादाश्त, क्या फिर सुमन और नंदन हो पाएंगे एक।